नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है bihar adda247 में। साथियों जल्द से जल्द जुड़ जाइए हमारे साथ ताकि झारखंड जीके जीएस के लिए एक और महत्वपूर्ण सेशन की शुरुआत किया जा सके। तो चलिए साथियों जल्द से जल्द हमारे साथ जुड़ जाइए ताकि एक और महत्वपूर्ण सेशन की शुरुआत किए, शुरुआत किया जा सके। चलिए आप सभी का बिल्कुल स्वागत है, बिल्कुल सभी का स्वागत है। बुलबुल जी का स्वागत है, नेहा जी का स्वागत है, एनी जी का स्वागत है, आप सभी का स्वागत है। साथियों जल्द से जल्द जुड़ जाइए ताकि झारखंड जीके जीएस के लिए एक और महत्वपूर्ण सेशन की शुरुआत किया जा सके। तो चलिए साथियों शुरुआत किया जाए और उससे पहले एक जरूरी सूचना साथियों याद रखिएगा, bihar adda247 ऐप को डाउनलोड करना ना भूलें। इससे क्या होगा, इससे आप मेरे साथ साथ हमारे सारे टीम के साथ आप जुड़ जाएंगे और इसके साथ आपके इसके लिए आपको बहुत सारे फायदे भी मिलेंगे, है ना साथियों। आपको बहुत सारी क्लासेस मिलेगी, जैसे आप यहाँ झारखंड जीके जीएस कर रहे हैं, अगर आपको रीजनिंग करना हो, अगर आपको मैथ करना हो, अगर आपको इंग्लिश करना हो, अगर आपको पॉलिटी करना हो, इकोनॉमिक्स करना हो, तो कोई भी पेपर्स अगर आपको करना हो तो आप क्या करेंगे, पूरी की पूरी ऐप को डाउनलोड करें और हमारी पूरी की पूरी टीम के फायदे उठाएं। तो साथियों याद रखिएगा, bihar adda247 ऐप को डाउनलोड करें। और मैंने कई बार आपको कहा है साथियों, एक app, one one platform, one app और सारी की सारी सुविधाएं आपको एक ही स्थान पर मिल जाएगी। तो चलिए साथियों जल्द जल्द से जल्द जो है bihar adda247 ऐप को डाउनलोड करें और हमसे जुड़ जाएं। चलिए साथियों प्रश्न शुरू करते हैं साथियों। चलिए पहला प्रश्न आप सबके सामने आ चुका है साथियों, और समय ना लेते हुए चूंकि ऑलरेडी थोड़ा लेट हो गया साथियों, क्लास स्टार्ट होने में ही लेट हो रहा था, तो चलिए देखते हैं साथियों पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न है, इनमें से कौन मुख्यमंत्री के नए सचिव नियुक्त किए गए हैं? तो चलिए साथियों आंसर करें और बताएं कि झारखंड सरकार के मुख्यमंत्री के नए सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं। कई बार ये आंसर कर चुके हैं आप सभी, तो चलिए साथियों आंसर करिए कि कौन झारखंड सरकार के नए मुख्य सचिव नियुक्त किए गए हैं। मुख्यमंत्री के साथियों याद रखिएगा, मुख्य सचिव का अर्थ मुख्यमंत्री के नए सचिव है ना। चलिए हाँ जी, गुड आफ्टरनून, सभी का स्वागत है साथियों। आंसर करिए इनमें से कौन जो है मुख्यमंत्री के नए सचिव नियुक्त किए गए हैं। चलिए साथियों आंसर करिए, जल्द से जल्द आंसर करिए और बताएं हमें कि कौन जो है मुख्यमंत्री के नए सचिव नियुक्त किए गए हैं। प्रवीण कुमार सिंह, आशीष तिर्की, रमेश मुंडा या विनय चौबे। तो चलिए साथियों आंसर करें।
साथियों आंसर करिए, क्या क्या होगा इसका आंसर? कम से कम कुछ तो लिखिए साथियों, जल्द से जल्द आंसर करें और हमें बताएं कि क्या होगा इसका आंसर। कुछ भी तो आंसर करें ताकि मैं समझ पाऊं कि हाँ आप लोग जो है हमसे जुड़े हुए हैं और उसकी पुष्टि करें। आप आप अपनी सूचना दें कि आप इस प्लेटफॉर्म पर उपस्थित हो, तो उसकी सूचना कम से कम दर्ज कराए, है ना, कुछ भी दर्ज कराए, ए बी सी कुछ भी लिखे लेकिन दर्ज कराए सूचना। चलिए चलिए, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बुलबुल जी ने दर्ज करवाया कि वो इस प्लेटफॉर्म पर हैं, बिल्कुल सही। चलिए, इनमें से कौन मुख्यमंत्री के नए सचिव नियुक्त किए गए हैं? बुलबुल जी का कहना है कि ए होगा प्रवीण कुमार सिंह, और अब तक हमारे सारे साथियों ने इसकी कोई सूचना नहीं दे रहे हैं कि वो इस प्लेटफॉर्म पर हैं या नहीं हैं। तो चलिए साथियों याद रखिएगा विनय चौबे, ठीक है साथियों याद रखिएगा मुख्यमंत्री के नए सचिव, झारखंड अर्थात पूरे झारखंड के मुख्य सचिव की बात नहीं हो रही है, ये मुख्यमंत्री के लिए कार्य करते हैं और मुख्यमंत्री के नए सचिव है साथियों, याद रखिएगा विनय चौबे। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न साथियों, आपको बताना हाल ही में डेयरी डेवलपमेंट के लिए Verghese Kurien life time achievement पुरस्कार किसे प्राप्त है, है ना। ये प्रश्न भी हम लोग कई बार सॉल्व कर चुके हैं। तो चलिए साथियों एक बार फिर से सॉल्व किया जाए, चूंकि महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपको बताना है कि किसे डेयरी डेवलपमेंट के लिए Verghese Kurien life time achievement पुरस्कार दिया गया है। ये व्यक्ति काफी जो है आप चर्चित है और आप सभी को याद रखना होगा इन प्रश्नों को। तो चलिए साथियों आंसर करिए। हाँ जी, डी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही उत्तर साथियों, बिल्कुल सही उत्तर। और आपको बताना है कि इनमें से कौन किसे जो है डेयरी डेवलपमेंट के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दिया गया था। जैसा कि आप सबको ज्ञात होगा कि डेयरी डेवलपमेंट में अब तक तीन पुरस्कार आ चुके हैं साथियों। दो पुरस्कार जो है हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है और उनमें से एक ये है, एक और है के के तिवारी को दिया गया, दिया गया है। साथ में एक नई भी पुरस्कार आ गई है, जरूर मैं उसे भी लेकर के आऊंगा। तो चलिए साथियों आंसर करिए। ए, चलिए नेहा जी, बुलबुल जी का कहना है कि बी, नेहा जी का कहना है कि ए होगा इसका आंसर। चलिए हाल ही में डेयरी डेवलपमेंट के लिए Verghese Kurien life time achievement पुरस्कार किसे दिया गया है? चलिए B Manoj Kumar, B Manoj Kumar, Annie ji का कहना है कि बी मनोज कुमार। साथियों बस यही यही सारी एक ही चीज पर हम बार बार चर्चा करते आ रहे हैं और अब इस पर कोई चर्चा नहीं होगी क्योंकि आप लोग साथियों एक ही चीज पर रुक जाते हैं। आप लोग मैसेज बहुत सोच करके करते हैं, ए बी सी लिखते हैं, बहुत सोच करके लिखते हैं। तो साथियों मैंने आपको पहले ही कहा कि आप एग्जाम हॉल में नहीं है कि आपको एक एक ऑप्शन सोच करके जवाब देना होगा। आप अपने आंसर दीजिए, बिल्कुल सोचिए, लेकिन उतना ही तत्परता से आंसर दीजिए कि हमें लगे कि नहीं रुकी हुई नहीं है सिस्टम, ठीक है। तो चलिए आंसर कीजिए साथियों। बिल्कुल मुकुल प्रसाद सिंह, बिल्कुल सही उत्तर साथियों, बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों का। मुकुल प्रसाद सिंह को जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, बिल्कुल सही उत्तर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न साथियों, साथियों, आए दिन आप सभी को यह ज्ञात होगा कि झारखंड में एक न्यूज़ बाहर करके आती है। हाल ही में भी ये न्यूज़ आया था, आपने देखा कि हाथियों का बहुत उत्पात देखा जाता है हमारे यहाँ। हमारे यहाँ जंगलों से जो है हाथियाँ बाहर निकल के आ जाते हैं, गांव में और शहरों में घुस जाते हैं। तो साथियों, आपको बताना है कि झारखंड के किस क्षेत्र में हाथियों के उत्पात बहुत अधिक देखे जाते हैं। तो चलिए साथियों, चार ऑप्शंस आपके सामने है, इन ऑप्शंस में से आपको आंसर करना है। प्राय इस क्षेत्र में जो है हाथियों का नजर आना और उनसे संबंधित दुर्घटनाएं घटित होती है। तो चलिए साथियों आंसर करिए। सीधी सी बात समझ लीजिए, जो कोई भी है उत्पाद सिपाही हो चाहे झारखंड ssc हो, कितने मार्क्स के आते हैं? 20 मार्क्स के आते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 30 मार्क्स के आते हैं झारखंड जो मैट्रिक लेवल के हैं। ठीक है साथियों, तो ये सारी चीज़ें तो इनबिल्ट है, 30 और 20 में इनका भी स्थान है। तो साथियों सब मिला करके 20 नंबर के लिए कोई अलग से तो तैयारी नहीं होती है, सारे की तैयारी एक साथ हो रही है। आप एक साथ जुड़े, आपको सारी की सारी चीज़ें जो है तैयार हो जाएगी। ठीक है, किसी के लिए अलग से कोई चीज़ नहीं होती है, पूरी की पूरी झारखंड क्लास चल रही है और सारी चीज़ें जो है एक साथ ही इनबिल्ड होती है। अलग अलग क्लास का क्या महत्व है, सब में तो आपको झारखंड ही पढ़ना होता है। तो चलिए चलिए साथियों आंसर देखते हैं। D B D B D B, सभी का कहना है कि डी होगा जमशेदपुर। साथियों जमशेदपुर तो एक शहर है, जमशेदपुर क्या है साथियों? जमशेदपुर तो एक शहर है और शहर में हाथियों का आना, जमशेदपुर वेल डेवलप्ड सिटी है, पूरे साथियों हम कहेंगे कि पूरे भारत में इसका नाम भी है। तो जमशेदपुर तो इसका आंसर नहीं होगा। धनबाद भी एक साथियों वेल डेवलप्ड सिटी है, आप सभी को ज्ञात है। हो सकता है कि दो ऑप्शंस में से पाकुड़ या तो फिर टुंडी हो। हालांकि टुंडी जंगलों से घिरा हुआ है, गिरिडीह का क्षेत्र है, गिरिडीह का क्षेत्र है साथियों, गिरिडीह का क्षेत्र है। और सर bssc cgl अच्छा जॉब है या jssc cgl, हमें क्या पता। पहली बात ये आ, उत्तम कुमार जी दो मिनट रुकिए, पहले इस प्रश्न का आंसर दे देते हैं। तो चलिए साथियों दो ऑप्शंस आपके सामने मिल रहे हैं, ये हो गए आपके कौन हो गए, ये हो गए वेल डेवलप्ड सिटी हो गए। ठीक है, झारखंड के वेल डेवलप्ड सिटी, झारखंड में तीन ही वेल डेवलप्ड सिटी है साथियों। एक पहला हो गया रांची, ठीक है, दूसरी कौन सी हो गई धनबाद, और तीसरी कौन सी हो गई जमशेदपुर। इसे मिलियन सिटी भी कहा जाता है, याद रखिएगा 10 लाख से अधिक की जनसंख्या पाई जाती है यहाँ पर। अगर पूछा जाए कि झारखंड में मिलियन सिटी कितने हैं, है ना, 10 लाख तक, सॉरी साथियों 10 लाख तक अगर पूछा जाए कि इतने सिटी हैं तो 10 होंगे, लेकिन 10 लाख से अगर अधिक की पूछे जाए तो साथियों याद रखिएगा ये तीन ही सिटी होते हैं जिसे मिलियन सिटी के तौर पर जाना जाता है। तो इन सिटियों पे तो संभव नहीं है क्योंकि इनके 20-25 किलोमीटर के दायरे में तो डेवलपमेंट देखे जाएंगे आपको, है ना, यहाँ कोई जंगल ये नहीं देखे जाएंगे, इंटीरियर इलाका से शहर तक ये घुस नहीं पाते हैं। चलिए दो क्षेत्र बच गए साथियों आपके, एक क्षेत्र हो गया पाकुड़ और दूसरा हो गया टुंडी। टुंडी विशेष रूप से कहाँ है ये आपको जानना पड़ेगा पहले।
है ना। टुंडी कहाँ पर है विशेष रूप से ये आपको जानना पड़ेगा। ये कोई जिले का नाम नहीं है साथियों, याद रखिएगा। ये कौन सा क्षेत्र है? ये गिरिडीह जिले के अंतर्गत एक क्षेत्र है, ठीक है, अनुमंडल है टुंडी, तो ये गिरिडीह के अंतर्गत आता है, ठीक है साथियों, याद रखिएगा ये गिरिडीह के अंतर्गत आता है। जब आप टुंडी जाएंगे तो आपको गिरिडीह से हो गिरिडीह सॉरी जब आप गिरिडीह से प्रवेश करते हुए टुंडी जाएंगे तो आपको 10-12 किलोमीटर जो है जंगलों से, पहाड़ों के बीच से होकर के गुजर के जाना होगा, जहां दूर दूर तक कोई भी दुकान या कोई भी आपको सहारा देने वाले में भी उपस्थित नहीं रहेंगे। तो सोचिए साथियों, ऐसे इलाकों में ही जो है हाथियां पाए जाते हैं। और आप सबको याद होगा, इतिहास की कुछ बातें भी कर लेते हैं, आप सबको याद होगा मौर्य साम्राज्य। मौर्य साम्राज्य में हाथियां बहुत कहाँ से आती थी, इतने हाथियां, इतने हाथियां हमारे क्षेत्र से वो पकड़ के ले जाते थे, है ना, जो कि उसे सेना के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। तो साथियों आज भी हाथियों का उत्पाद जो है टुंडी में बहुत ज़्यादा देखा जाता है, जो कि गिरिडीह का क्षेत्र है। और एक नाम लिख लीजिए, दूसरा नाम है साथियों, याद रखिएगा तोप चाची का, ठीक है, तोप चाची ये कहाँ पर है साथियों? ये धनबाद के अंतर्गत आता है, ठीक है, लेकिन ये काफी इंटीरियर क्षेत्र है, ठीक है, <coughs> ये भी काफी इंटीरियर क्षेत्र है। तोप चाची आज भी वेल डेवलप नहीं है, है ना। तो तोप चाची और टुंडी इन दोनों क्षेत्रों में क्या होता है, बहुत ज्यादा देखा जाता है कि हाथियों का उत्पात देखा जाता है। ये सभी जो है जंगल से सटा हुआ क्षेत्र है, ठीक है साथियों। तो चलिए इसका आंसर क्या होगा, टुंडी। नेक्स्ट, हाल ही में झारखंड का सबसे बड़ा water park Birsa fun city water park. तो साथियों इसको इस प्रकार समझे कि Birsa city fun water park का निर्माण कहाँ किया गया है। तो जल्द से जल्द आंसर करें और बताएं हमें कि Birsa fun city water park कहाँ पर जो है स्टार्ट किया गया है। चलिए आंसर दीजिए। हाँ जी, जोहार जोहार, बिल्कुल सभी को जोहार, बिल्कुल सभी को जोहार। <coughs> तो साथियों एक और बात, ए, हमारे एक भाई ने एक सवाल पूछा है, उत्तम जी ने सवाल पूछा है। उत्तम जी, मैं आप बराबर आते हैं और मैं देखता हूं आपके प्रश्न एक ही प्रश्न रहते हैं कि एग्ज़ाम कब होगा, ये कब होगा। आप अगर एक सही कैंडिडेट हैं तो इस प्रश्न का उत्तर आप हमसे क्यों मांग रहे हैं, आप ही बताएं। अगर एक कोई सजग अगर एक कोई सजग स्टूडेंट है जो अपने करियर के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित है, सजग है, तो उसे किसी और से इस तरह के सवाल पूछने की ज़रूरत ही कहाँ आती है कि, और वो भी इस तरह का सवाल जिसके कोई मायने नहीं रखते हैं। अपनी गरिमा बचाए उत्तम जी, ऐसे सवाल करे जो कि पूर्ण हो, स्पष्ट भी हो, है ना। आप पूछ रहे हैं कि BSSC के लिए अच्छा पद होगा, jssc के लिए अच्छा पद होगा, आप हमें बताएं आप कहाँ नौकरी करते हैं, पहली बात हमें ये बताएं।
आपकी अभी कहाँ पोस्टिंग है पहले ये बताएं, पहले एक नौकरी ले करके दिखाएं, फिर आप तुलना करने के लिए सीखिए। आप तो यहाँ पर आए हुए इसलिए कि पढ़ने के लिए, तो जज भी करिए कि किस चीज़ की पढ़ाई आपको खुद करनी है। मैं आपकी जजमेंट नहीं दूंगा, है ना। बार बार मैं ये आपको समझा रहा हूं कि आप जब भी आते हैं, जो भी प्रश्न करते हैं उटपटांग प्रश्न होते हैं, तो बिल्कुल उटपटांग प्रश्न ना करें। पहले ये आप अपने में एसेस करें कि आप अभी किस पोस्टिंग पर हैं, क्या भारत के प्रधानमंत्री पोस्टिंग पर हैं, या भारत के कैबिनेट सेक्रेटरी के पोस्टिंग पर है, या झारखंड के कैबिनेट सेक्रेटरी हैं, या बिहार के कैबिनेट सेक्रेटरी के पोस्टिंग पर है। जरे अपने आप को जजमेंट करें। कोई भी नौकरी खराब नहीं होता है, अलग अलग राज्यों के नियम अलग अलग होते हैं, इसलिए इस तरह का सवाल, बेतुका सवाल ना करें। चलिए चलिए साथियों, बेतुका सवाल ना करें। अगर आप रांची से हैं तो किस आधार पर आप बोल रहे हैं कि आप बिहार में फॉर्म भरेंगे? इसका मतलब यहाँ पर ही समझ में आ रहा है कि कोई बच्चा भी कहेगा भाई झारखंड में नियम बना हुआ है कि जो झारखंड में है उसे मैट्रिक और इंटर देना है, वो बिहार में नहीं दे सकता है। तो फिर इस तरह के बेतुके सवाल की क्या मतलब है? आप बच्चे नहीं हैं, कंपटीशन में आने वाले सभी बच्चों की उम्र 26 साल हो जाती है। साथियों, अपनी उम्र को देख करके सही तरह से आकलन करिए। मैं कौन होता हूं आकलन करने वाला, हमें तो अपनी देखनी है, है ना। हम आपके सहयोग के लिए यहाँ खड़े हैं। तो चलिए हमारे आप आप और हम मिल करके एक प्लेटफॉर्म बनाते हैं जो कि काफ़ी लाभदायक हो आपके लिए। चलिए चलिए साथियों, आंसर करिए, इसका आंसर क्या होगा? हमारे कई साथी इसका आंसर दे चुके हैं, हमारे कई साथी इसका आंसर दे चुके हैं। सबसे बड़ा water park Birsa fun city water park कहाँ है? गालूडी जमशेदपुर में है ना साथियों। चलिए, गालूडी जमशेदपुर में क्या है साथियों, याद रखिएगा, सबसे बड़ा झारखंड का सबसे बड़ा जो वाटर पार्क है बिरसा फन वाटर पार्क है, उसकी स्थापना की गई है। ठीक है, तो इस प्रकार के प्रश्नों को याद रखेंगे। <coughs> साथियों, मेरा आपको दुखी करने का कोई उद्देश्य नहीं था उत्तम जी, लेकिन एक 26-27 साल का लड़का अगर इस प्रकार का प्रश्न करता है तो सोचने पर आती है कि भाई आप क्या प्रश्न कर रहे हो, आपको अभी ये पता ही नहीं कि आप bssc में जाएंगे कि रेलवे में जाएंगे कि jssc करेंगे कि एमपीसीएससी करेंगे कि यूपीएसएससी करेंगे। तो पहले जजमेंट कर लीजिए, अपनी पोस्टिंग ठीक करिए, उसके बाद उसी से कनेक्ट होइए। बेकार का समय मत गवाए, समय बहुत अमूल्य है। आपकी और हमारी उम्र इसी उम्र तक पहुंच गए हैं, अभी तक किसी को समझ में नहीं आया, तो समय बचाएं और काम पर ज़्यादा ध्यान दें। तो चलिए साथियों, गेल इंडिया के द्वारा हाल ही में कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का निर्माण कहाँ किया जाएगा? आसान प्रश्न है लेकिन महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को जोड़ करके आपको स्टोर करना है ताकि क्या हो, जब भी कोई प्रश्न आए उसे आप सॉल्व कर पाए। चलिए साथियों, आपको बताना है गेल इंडिया के द्वारा कहां पर जो है कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट लगाए जा रहे हैं। तो चलिए साथियों आंसर करिए। याद रखिएगा इसके तहत जो है दो जो है बायोगैस कंप्रेस बायोगैस प्लांट लगाए जा रहे हैं और उस क्षेत्र के नगर निगम के साथ गेल का जो है दो वर्षों का समझौता भी हुआ है। तो चलिए साथियों, आपको आंसर करना है किसके साथ, किस जिले के साथ जो है ये समझौता हुआ है, वहां के नगर निगम के साथ ये समझौता हुआ है। तो चलिए साथियों आंसर करिए। हाँ जी साथियों, जल्द से जल्द आंसर करिए। <clears throat> मैं सौ दफ़ा ये बात कर चुका हूं कि बिहार के लिए कोई भी क्लास लाभदायक नहीं है। बिहार में जो ssc दे रहे हैं उसके लिए किसी भी सूरत में झारखंड की क्लास क्यों लाभदायक होगी साथियों? झूठ बोलने के लिए इस प्लेटफॉर्म पर थोड़े आए हुए हैं। ये समझना होगा आपको कि ये जो क्लास स्पेशली चल रही है उसी की मैं पढ़ाऊंगा। सौ बात में एक बात, बस इस पर दूसरी कोई बात मैं नहीं करूंगा, है ना। मैं बार बार एक ही बात बोलूंगा कि ये झारखंड की क्लास है, आप जुड़ना चाहे ये आपकी इच्छा पर निर्भर करता है, मैं इस पर कोई कमेंट नहीं करूंगा। चलिए <clears throat> तो चलिए साथियों, गेल इंडिया के द्वारा हाल ही में कहां पर लगाया गया था? चलिए देवघर डी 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 ए भी आ रहा है, देवघर डी ए भी आ रहा है। तो चलिए साथियों आंसर क्या होगा? रांची नगर निगम के साथ, हालांकि रांची के साथ नहीं, रांची नगर निगम के साथ ये समझौता हुआ है, याद रखिएगा, है ना। ये महत्वपूर्ण प्रश्न भी है साथियों, याद रखिएगा। रांची नगर निगम के साथ समझौता हुआ है, दो वर्षों तक ये काम करेंगे। दो कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट भी इसके लिए लगाए गए हैं। तो साथियों याद रखिएगा, गेल के द्वारा एक की स्थापना ऑलरेडी हो चुकी है, एक स्थापना होने के लिए अभी जो है भू अर्थात जमीन का जो है खोज या छानबीन चल रही है। तो ठीक है साथियों, तो याद रखिएगा रांची नगर निगम के साथ यह समझौता हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न साथियों, <clears throat> चलिए साथियों, नीति आयोग द्वारा जारी कुपोषण मुक्त झारखंड में प्रथम स्थान पर कौन है? आपने देखा हाल ही में झारखंड जो है बारहवें स्थान पर था, नीति आयोग द्वारा जो रिपोर्ट जारी की गई थी। अब आपको बताना है कि झारखंड में कौन जो है कुपोषण मुक्त अपने राज्य अपने जिलों को करने में सबसे प्रथम स्थान पर था। तो चलिए साथियों आंसर करिए। आपको बताना है कि नीति आयोग के रिपोर्ट के अनुसार झारखंड का कौन सा जिला कुपोषण मुक्त स्थान पे प्रथम स्थान पर है। तो चलिए साथियों आंसर करें, गुमला है, लोहरदगा है, गोड्डा है या धनबाद है? चलिए साथियों जल्द से जल्द आंसर करें। चलिए साथियों कौन हो सकता है हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी कुपोषण मुक्त झारखंड पर प्रथम स्थान, झारखंड में प्रथम स्थान कौन से जिले का है? लोहरदगा है कि गोड्डा है कि धनबाद है, कौन हो सकता है? तो चलिए आंसर आ रहे हैं हमें डी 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 डी, सभी का कहना है कि धनबाद होगा, धनबाद होगा, धनबाद होगा, धनबाद होगा, धनबाद होगा। तो साथियों देखिए कुछ हालांकि हालांकि ये रिपोर्ट तो अपनी जगह पर है, ये रिपोर्ट अपनी जगह पर है। अगर आप झारखंड का सफर करेंगे दो क्षेत्रों की ओर, अगर आप झारखंड का सफर करेंगे साथियों, इस प्रकार झारखंड की आकृति है साथियों, ठीक है। ये देखिए ये झारखंड की आकृति इस तरह बनी हुई है, ठीक है।
ऐसी है। ओके, अब ये देखिए, ये पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम हो गया, ये पूर्वी साइड है जहां संथाल परगना कहते हैं, ये उत्तरी छोटानागपुर है, ठीक है साथियों, उत्तरी छोटानागपुर है, ये दक्षिणी छोटानागपुर हो गया, ये हो गया आपका पलामू क्षेत्र, इधर हो गया पलामू क्षेत्र, ठीक है। और ये क्षेत्र जो आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक, इसको हम लोग कहते हैं कोल्हान कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गई, पहले तो ये क्षेत्र हो गए। अब अगर आप गौर से देखेंगे साथियों, ये जो आप पलामू आप देख रहे हैं, इससे सटे हुए जितने भी जिले हैं, ये सारे जिले काफ़ी छोटे छोटे जिले हैं, है ना। और इधर में भी जो आप देख पा रहे हैं, जो छह जिले कह रहे हैं हम लोग संथाल परगना के अंतर्गत, गोड्डा, दुमका, पाकुड़, साहेबगंज, है ना, ये सभी जिले जो है बहुत छोटे छोटे हैं। आप जब जब आप शहर रोड से जब आप सफ़र करेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप कब आप जामताड़ा से दुमका पहुंच गए, पाँच दस मिनट के बाद फिर आप गोड्डा पहुंच जाइएगा, पाँच दस मिनट के बाद आप साहिबगंज पहुंच जाइएगा। अर्थात यहाँ यहाँ पर जो है ये ज़िले काफ़ी छोटे हैं और यहाँ पर जनसंख्या भी काफ़ी कम रहती है। तो साथियों, इन जिलों में जो है कुपोषण मुक्त करना क्या होता है, आसान हो जाता है। और बड़ी शहरों में कौन कौन आ जाते हैं, बड़ी शहरों में आ जाते हैं आपके कौन कौन, एक तरफ धनबाद आ जाते हैं, एक तरफ रांची आ जाते हैं, आदित्यपुर, जमशेदपुर, ये जो शहर आप देख रहे हैं ये काफ़ी बड़े हैं, इनका एरिया भी बहुत बड़ा होता है। तो साथियों, बड़े क्षेत्रों को कुपोषण मुक्त करना इतनी आसान नहीं है। तो साथियों, इसका आंसर होगा, याद रखिएगा, गुमला, इसका आंसर होगा गुमला, ठीक है। गुमला जो है झारखंड में कुपोषण मुक्त में प्रथम स्थान पर है। चलिए <coughs> नेक्स्ट प्रश्न साथियों, हाल ही में किसे झारखंड में मिस ग्रेट इंडिया 2021 का पुरस्कार दिया गया है? आपको बताना है कि झारखंड में मिस ग्रेट इंडिया 2021 का पुरस्कार किसे दिया गया है। और आ, आसान प्रश्न है साथियों, फैक्ट है, इस पे तो कुछ समझाना नहीं है, सिर्फ आपको आंसर करना है ए बी सी डी। तो साथियों चलिए आंसर करिए कि हाल ही में किसे झारखंड में मिस ग्रेट इंडिया 2021 का पुरस्कार दिया गया है। अंजलि, अंजलि सभी का कहना है कि अंजलि, बुलबुल जी का कहना है कि नहीं जयंती होगा। तो चलिए साथियों आंसर करिए। अभी देखिए उत्तम जी का आंसर आ रहा है, अर्थात आप झारखंड के आंसर कर रहे हैं, अभी आप फिक्स ही नहीं है, आंसर भी कर रहे हैं। चलिए क्या बोलेंगे, चलिए साथियों ध्यान दीजिए उत्तम जी, अपने ऊपर अपने ऊपर प्रॉपर ध्यान दीजिए कि आप किस क्षेत्र में जाना चाहते हैं। समय नष्ट करके आपको कोई फायदा नहीं होगा। 26 हो गया है, कब 36 हो जाएगा, कब बाहर हो जाइएगा, है कि नहीं। तो चलिए याद रखिएगा, हाल ही में किसे झारखंड में मिस ग्रेट इंडिया अवार्ड दिया गया? बिल्कुल सही उत्तर बुलबुल जी का, जयंती कुमारी, बिल्कुल सही उत्तर दिया है। जयंती कुमारी को 2021 का क्या दिया गया है ना, मिस ग्रेट इंडिया पुरस्कार दिया गया है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न साथियों, <clears throat> चलिए साथियों नेक्स्ट प्रश्न, <clears throat> नेक्स्ट प्रश्न, छत्तीसगढ़ के दुर्ग में संपन्न राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में बेस्ट लिफ्टर ऑफ इंडिया का खिताब किसे दिया गया है? आपको बताना है। छत्तीसगढ़ में संपन्न हुआ था राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता और इसमें बेस्ट लिफ्टर ऑफ इंडिया का खिताब किसे प्रदान किया गया है? चार ऑप्शंस आपके सामने साथियों, आंसर करिए। चलिए साथियों जल्द से जल्द आंसर करें और बताएं कि छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता संपन्न हुई थी जिसमें झारखंड में झारखंड से जो है इस खिलाड़ी को क्या मिला था? बेस्ट लिफ्टर ऑफ इंडिया का खिताब प्राप्त हुआ था। तो चलिए साथियों आंसर करिए जल्द से जल्द। तो चलिए साथियों याद रखिएगा आंसर होगा अशोक कुमार गुप्ता जी को मिला था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न साथियों, नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न साथियों, नेक्स्ट प्रश्न में आपको बताना है झारखंड राज्य में ऑनलाइन एजुकेशन के लिए किस संस्था के द्वारा सर्वे किया जा रहा है। अब ये ये प्रश्न काफी आसान प्रश्न है, अगर थोड़ा सा हम इस पे ध्यान देंगे तो ये आ जाएगा। झारखंड में ऑनलाइन जो है एजुकेशन के लिए सर्वे किया जा रहा है, सर्वे किया गया है और ये सर्वे दो वर्षों तक लगातार चलेगा, है ना। तो आपको बताना है कि इस सर्वे को कौन संपन्न करवा रहा है। क्या इसे झारखंड सरकार की जेसीईआरटी संपन्न करवा रही है, एनसीईआरटी संपन्न करवा रही है, या साथ में नीति आयोग द्वारा संपन्न हो रहा है, या इनमें से कोई नहीं हो रहा है। तो चलिए साथियों आंसर करें और बताएं कि ऑनलाइन एजुकेशन के लिए सर्वे किया जा रहा है। क्यों सर्वे किया जा रहा है? ताकि ऑनलाइन एजुकेशन को जो है ग्राउंड लेवल पर स्टार्ट किया जा सके, जैसे कि स्कूल के लेवल पर स्टार्ट किया जा सके। तो इस सर्वे में कौन भाग लिया है, तो या इस सर्वे को कौन संपन्न करवा रहा है आपको बताना है। जेसीईआरटी, एनसीईआरटी, नीति आयोग या इनमें से कोई नहीं। तो चलिए साथियों आंसर करिए। चलिए आंसर आ रहा है बी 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 बी, सभी का कहना है कि बी। बहुत अच्छा पकड़, बहुत अच्छा पकड़। ऐसे ही साथियों प्रश्न जो होते हैं, प्रश्न जो होते हैं उसमें कुछ नहीं, उसमें सिर्फ आपको एनालिसिस करना है। ऐसा किसी के द्वारा भी संभव नहीं है कि सारे प्रश्नों को वो अपने दिमाग में स्टोर कर ले, ये कभी पॉसिबल नहीं है। लाख आप ताकत लगा लीजिए अपने दिमाग पर, सारे प्रश्न आप स्टोर नहीं कर पाएंगे। इसके लिए आपको क्या करना होगा, कुछ प्रश्नों पर दिमाग में रख लेना होगा कि ये काम कौन कर सकता है केंद्रीय स्तर पर। तो साथियों एनसीईआरटी के द्वारा ये काम कराया जा रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है आप लोगों का। एनसीईआरटी जो है ऑनलाइन एजुकेशन को वृद्धि के लिए या लाने के लिए ग्राउंड लेवल पर जो है झारखंड झारखंड में एक सर्वे कर रही है। बिल्कुल सही उत्तर साथियों, याद रखिएगा बी जितने भी साथियों ने लिखा है उन सभी का सही उत्तर। चलिए अब एक और आसान प्रश्न है ना साथियों, राष्ट्रीय शक्ति मंच गोड्डा की ओर से झारखंड रत्न सम्मान किसे प्रदान किया गया है? ये सारे प्रश्न जो है साथियों याद रखिएगा, ये सारे प्रश्न जो है कॉमन क्वेश्चंस है, झारखंड के किसी भी आने वाले एग्जाम में जो है ये प्रश्न आ ही जाएंगे, अगर आना होगा तो आएंगे, ठीक है। तो चलिए साथियों आंसर करिए कि राष्ट्रीय शक्ति मंच गोड्डा की ओर से झारखंड रत्न सम्मान किसे प्रदान किया गया है। ये चीजें जो है कॉमन है और ये झारखंड के हर एग्जाम में अगर आना रहेगा तो साथियों आ जाएंगे, और ऐसे प्रश्नों को आपको भूलना नहीं है। तो चलिए साथियों आंसर करिए कि क्या होगा इसका आंसर। राष्ट्रीय शक्ति मंच गोड्डा की ओर से झारखंड रत्न सम्मान किसे प्रदान किया गया है? आरती कुजूर को, पूजा शुक्ल को, नंदिता देवी को, इनमें से कोई नहीं, किसे दिया गया है? चलिए आंसर हमें प्राप्त हो रहा है पूजा शुक्ल, नंदिता देवी भी आंसर प्राप्त हो रहा है। चलिए बी है ना, एनी जी का कहना है कि बी होगा, उत्तम जी का कहना है कि ए होगा, आरती कुजूर होगा। तो चलिए बहुत सारे उत्तर हमें प्राप्त हो रहे हैं, बहुत सारे उत्तर हमें प्राप्त हो रहे हैं, बिल्कुल सही उत्तर। तो ये कुछ कुछ प्रश्न मैंने कहा साथियों कि बहुत कॉमन होते हैं। पूजा शुक्ल बिल्कुल सही उत्तर साथियों, पूजा शुक्ल को क्या मिला हुआ है? राष्ट्रीय शक्ति मंच गोड्डा की ओर से क्या दिया गया है ना, याद रखिएगा, झारखंड रत्न सम्मान प्रदान किया गया है। किसे दिया गया है? पूजा शुक्ल को दिया गया है। बिल्कुल सभी का सही उत्तर, बहुत सारे साथियों का सही उत्तर हुआ है, है ना। हम यहाँ देख पा रहे हैं कि बहुत जन ने भी लिखा है। तो चलिए साथियों बिल्कुल सही उत्तर। चलिए साथियों एक और महत्वपूर्ण प्रश्न आपको बताना है कि कोरोना के बाद के समय का ये इवेंट है साथियों, याद रखिएगा। इंटरनेट स्पीड और डाटा ट्रांसमिशंस को अधिक करने के लिए, अर्थात डेटा ट्रांसमिशन की स्पीड्स को बढ़ाने के लिए और इंटरनेट को सुचारू रूप से चलाने के लिए, ठीक है। तो साथियों श्रीकांत पाल के द्वारा एक स्पेशल एंटीना जो है डेवलप किया गया था। तो आपको बताना है ये कौन से विश्वविद्यालय से जुड़े हुए हैं। तो चलिए साथियों आंसर करिए कि कौन से विश्वविद्यालय से श्रीकांत जी जुड़े हुए हैं और जिनकी ये एंटीना जो है काफ़ी चर्चा में थी, डेटा ट्रांसमिशन और इंटरनेट की जो इंटरनेट का जो संचालन होता है उसे अच्छे तरीके से संचालन के लिए ये बनाया गया था। तो चलिए साथियों आंसर करिए। हाँ जी, जोहार जोहार जोहार, बिल्कुल जोहार।
चलिए साथियों आंसर करिए। हाँ बी, बीआईटी मेसरा। चलिए चलिए साथियों, इंटरनेट स्पीड और डेटा ट्रांसमिशन को सुचारू रूप से चलाने के लिए, है ना, सुचारू रूप से चलाने के लिए एक स्पेशल एंटेना जो है डेवलप किया गया था, श्रीकांत पाल के द्वारा डेवलप किया गया था। तो आपको बताना है कि वो कौन से यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए हैं। तो चलिए साथियों आंसर बहुत सारे हमें प्राप्त हो गए हैं। आईआईटी आईएसएम भी कुछ का उत्तर है, कुछ का उत्तर कहना है कि नहीं डी होगा, जेसीयू होगा, और किसी का कहना है आ, बी भी है, कुछ साथियों का बी भी है, अर्थात बीआईटी मेसरा भी है। तो चलिए साथियों इसका आंसर क्या होगा साथियों, याद रखिएगा बीआईटी मेसरा। साथियों ध्यान से देखेंगे, अगर इन चारों यूनिवर्सिटी का हम एनालिसिस करेंगे तो हमें क्या बाहर आएगा। झारखंड सेंट्रल यूनिवर्सिटी एक नॉर्मल विश्वविद्यालय है। नॉर्मल विश्वविद्यालय का अर्थ क्या है साथियों, जैसे बाकी के विश्वविद्यालय होते हैं जहां आर्ट्स की पढ़ाई होती है, साइंस की पढ़ाई होती है और कॉमर्स की पढ़ाई होती है, तो ये झारखंड की सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, ठीक है। चलिए श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी सेम उसी प्रकार की यूनिवर्सिटी है जैसा कि जेसीयू है, अर्थात एसपीएमयू जैसा है जेसीयू भी सेम है, दोनों सेम हो गया। अब रह जाती है हम यहाँ पर जो ऑप्शंस अवेलेबल है उसमें से ये वाली ऑप्शंस और ये वाली ऑप्शंस, ये दोनों इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के हैं, ठीक है। अब हमें देखना है कि इन दोनों के बीच में जो है हमें आकलन करना होगा कि कौन सा सही हो सकता है, क्योंकि कई बार ये आईआईटी आईएसएम भी हो सकता है, यहाँ भी जो है इंजीनियरिंग के डेवलपमेंट होते हैं और साथ में बीआईटी मेसरा भी हो सकती है। लेकिन झारखंड में आप देखेंगे अधिक से अधिक कार्यों में जो है बीआईटी मेसरा का बहुत अहम रोल है। हर कार्य में जो है बीआईटी के स्टूडेंट जो है हर क्षेत्र में वो अपना दबदबा बना करके रखे हुए हैं। हालांकि आईआईटी में भी है, आईआईटी आईएसएम में भी है, लेकिन ये क्या होते हैं साथियों, ये आईआईटी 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 और आईएसएम के स्टूडेंट जो भी करते हैं वो बिल्कुल बाहर नहीं आते हैं और झारखंड में इन सभी चीज़ों का प्रचार भी नहीं होता है। तो बीआईटी के द्वारा हर कार्य जो है झारखंड के लिए किया जाता है। तो साथियों याद रखिएगा बीआईटी मेसरा। <coughs> चलिए नेक्स्ट प्रश्न साथियों, <coughs> संभावनाएं और चुनौतियां, ये क्या है साथियों? संभावनाएं और चुनौतियां ये क्या है? ये एक वेबिनार की थीम है, ठीक है, एक वेबिनार की थीम है। एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया था, है ना, और उस वेबिनार की थीम है संभावनाएं और चुनौतियां। तो आपको बताना है इस अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार का आयोजन किस विश्वविद्यालय के द्वारा किया गया था। तो चलिए साथियों आंसर है आरयू, एसपीएमयू, जेसीयू या जेआरयू। तो चलिए साथियों आंसर करिए।
तो चलिए साथियों आंसर करिए कि संभावनाएं और चुनौतियां थीम पर हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार सेमिनार का आयोजन किया गया था और अब आपको बताना है कि इस वेबिनार का आयोजन है ना कौन से विश्वविद्यालय के द्वारा किया गया था। तो चलिए आंसर देख लेते हैं। D J J R U Jharkhand Rai university. चलिए R U R U C अर्थात जे सी यू और एस पी एम यू। चलिए तो चलिए साथियों देखते हैं क्या होगा इसका आंसर। संभावनाएं और चुनौतियां थीम पर जो है हाल ही में आरयू के द्वारा साथियों बिल्कुल सही उत्तर किया है, बहुत सारे साथियों ने सही उत्तर किया है आरयू के द्वारा। साथियों याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार का आयोजन किया गया था, ठीक है, और उसकी जो थीम थी वो क्या थी, संभावनाएं और चुनौतियां, है ना। इसी थीम पर जो है साथियों याद रखिएगा क्या क्या आयोजन किया गया था, अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार का आयोजन किया गया था। तो चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट साथियों, <clears throat> हाल ही में झारखंड सरकार के द्वारा प्रवासी मजदूरों के प्रवासी मजदूरों को कामगारों की समस्या के निदान के लिए कौन से पोर्टल कौन से पोर्टल की शुरुआत की गई? आपको बताना है। कोरोना काल के बाद की समस्या है, बाद की समस्याओं से निदान पाने के लिए झारखंड सरकार के द्वारा कौन से पोर्टल की स्थापना की गई थी? मूल रूप से ये कामगारों प्रवासी मजदूरों के लिए ही बनाया गया था। तो चलिए साथियों चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, आपको आंसर करना है, है ना। इनमें से कौन सा पोर्टल है जिसे झारखंड सरकार के द्वारा प्रवासी मजदूरों की काम से संबंधित समस्या को दूर करने के लिए बनाया गया था? तो चलिए साथियों आंसर करिए। चलिए ए आंसर हमें प्राप्त हो रहे हैं, ए ए हाँ साथियों इसमें आ, आ, मैं बता रहा हूं, आप लिखिए थोड़ा सा। चलिए आगे लिखिए, आंसर लिखिए, पहले सभी साथी आंसर लिखिए। झारखंड सरकार के द्वारा कामगारी प्रवासी प्रवासी कामगारों की समस्या को समाधान के लिए आ, कौन से पोर्टल की स्थापना की गई थी? चार ऑप्शंस आपके सामने दिए गए साथियों, जल्द से जल्द आंसर करें। चलिए ये हुआ बिल्कुल जज्बा, सारे साथी जो है आंसर एकदम लगातार कर रहे हैं, लगातार कर रहे हैं, ये काफी सही है, यही चाहिए साथियों। प्रश्न आए और आंसर आप शुरू हो जाना चाहिए, यही हमें चाहिए ताकि हम भी जो है अलग अलग कुछ काम कर पाए आप सबके लिए। हाँ स्टूडेंट के बीच में जो है उत्साह है, अगर उत्साह स्टूडेंट को हो तो शिक्षक को भी उतना ही उत्साह से काम करने का मन करता है। तो चलिए साथियों बिल्कुल समाधान साथियों, ठीक है साथियों इसे थोड़ा देख लेना है आप सबको, मैं बता रहा हूं इस चीज को थोड़ा देख लेंगे कि ये समाधान है या श्रमधान है, मैं थोड़ा इस पे डाउट पे हूं, लेकिन फिलहाल समाधान है ना, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न साथियों, नेक्स्ट प्रश्न आपको बताना है कि मनोहर टपनो, मनोहर टपनो का संबंध किस खेल से है, है ना। मनोहर टपनो जिन्होंने हाल ही में कर्मदाह में साथियों याद रखिएगा क्या किया है ना, अपने स्वयं की एक आ, आ, संस्था का निर्माण किया है जिसके द्वारा वो उसी खेल के लिए कोच का भी काम कर रहे हैं। तो आपको बताना है अंतर्राष्ट्रीय प्लेयर मनोहर टपनो का संबंध किस खेल से है। तो चलिए साथियों आंसर करिए, साथियों आंसर करिए, क्या होगा इसका आंसर। हाँ जी चलिए, रुपेश जी का आंसर हमें प्राप्त हुआ है। नेहा जी का कहना है कि डी जूडो, फुटबॉल, फुटबॉल। चलिए फुटबॉल, सभी का कहना है कि फुटबॉल होगा, फुटबॉल पर संभावनाएं सभी को दिख रही है, क्रिकेट भी संभावनाएं दिख रही है, है ना। बुलबुल जी को क्रिकेट पर संभावना दिख रहा है कि हो सकता है कि क्रिकेट हो। तो चलिए साथियों, मनोहर टोपनो का संबंध किस खेल से, तो चलिए साथियों देख लेते हैं। मैंने कई बार बताया साथियों, कई बार बताया है झारखंड क्या है साथियों, है ना। एक बार फिर से देख लेते हैं झारखंड क्या है। ये झारखंड है साथियों, और झारखंड क्या है, एक प्लेट्यू है, है ना। तो साथियों याद रखिएगा प्लेट्यू और पहाड़ पर्वत जितने भी होते हैं, आप सभी को याद पता भी होगा कि पहाड़ पर्वत के लोग शॉर्ट हाइट में होते हैं, थोड़े गठीले भी होते हैं, उनका जो हाइट होता है छोटा होता है। क्यों? क्योंकि पहाड़ में चलने में उन्हें काफ़ी आसानी होती है। अगर कोई एक लंबा व्यक्ति पहाड़ पे चलेगा तो उसे सांस फूल जाएगी जल्द से जल्द। इसके पीछे भी रीज़न है साथियों, ग्रेविटेशन जो है हमें डाउनवर्ड्स की ओर खींचती है, है ना। तो जितना ज़्यादा आप जाएंगे ग्रेविटेशन से आपको नीचे खींच देगी। लेकिन पहाड़ के लोग थोड़े शॉर्ट हाइट के होते हैं, इसलिए उनके ऊपर जो है ग्रेविटेशन का प्रभाव क्या होता है, कम पड़ता है, और वो जंगलों में आराम से गुजर सकते हैं, पहाड़ों पर भी आराम से चढ़ सकते हैं। लेकिन जो व्यक्ति लंबे होते हैं अर्थात मैदान के लोग, है ना, जब पहाड़ पर जाते हैं तो क्या होते हैं, उन्हें थकान बहुत जल्दी आने लगती है, उनके शरीर की जो साइज होती है वो ढलान पर चढ़ नहीं सकते, गिरने की भी संभावनाएं रहती है। तो चलिए, तो इसी तरीके से ये भी है। यहाँ पर साथियों किस प्रकार के खेल उपज सकते हैं, पहली बात तो ये क्रिकेट हो सकता है एक आध निकल कर आ जाए, लाइक महेंद्र सिंह धोनी बाहर आए है, पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नाम भी कमाया है। साथियों दो खेल, एक हॉकी, जंगलों में ज्यादातर कौन से खेल खेले जा सकते हैं, बचपन को याद कीजिए, बचपन में कौन से खेल डंडों से आप खेले होंगे, है ना। यहाँ पर बहुत सारे नवयुवक भी होंगे जो शायद ये खेल ना खेले हों, लेकिन आपके जो बड़े भाई होंगे उनसे आप पूछ सकते हैं कि वो बचपन में कौन से खेल से खेले होंगे। अगर वो खेले होंगे तो उन्हें डंडों डंडों से खेले होंगे।
तो इस प्रकार इस क्षेत्र के लोग काफ़ी क्या होते हैं, सख्त होते हैं और उन्हें लड़ने की जो क्षमता होती है काफ़ी अधिक होती है, फिजिकल, है ना। हालांकि सबको वैसा नहीं होता है, मैं स्वयं ही लड़ने की क्षमता में माहिर में एकदम कम हूँ, है ना साथियों। तो याद रखिएगा, इसके लिए क्या होती है कि आपको पता है कि बहुत कुछ जो है जातियों का भी प्रभाव पड़ता है। तो चलिए, तो हॉकी और फुटबॉल दो संभावनाएं यहाँ पर जोर शोर से देखी जा सकती है साथियों, या किसी प्रकार के एथलेटिक्स में ये सारी चीज़ें यहाँ पर काम की हो सकती है। तो जितने भी प्रयास ज़्यादातर जो है हॉकी के क्षेत्र में ही झारखंड काम किया है, याद रखिएगा। और जितने भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उठे हैं अब तक, टिल now, अब तक, है ना, कहाँ से शुरू करेंगे, 1924 के जयपाल सिंह से शुरू करेंगे, एम्स्टर्डम ओलंपिक से शुरू करते हैं अगर, उस समय से लेकर अब तक सलीमा टेटे, निक्की प्रधान तक, जो कि हाल ही में रियो ओलंपिक को जो है भारत का प्रतिनिधित्व किया था, उस तक अगर हम लोग बात करते हैं तो साथियों याद रखिएगा कौन सा है ना हॉकी। दूसरा कौन सा है, दीपिका कुमारी ने तीरंदाजी के क्षेत्र में भी काफी नाम कमाया है। क्यों? क्योंकि जनजातीय भाइयों को तीर चलाना बहुत आसानी से आता है, ये उनके डीएनए पे ही है। तो साथियों इन सब चीजों पर जो है ज्यादा ही हो सकता है अगर हो तो। तो ऑप्शंस में तो हॉकी या फुटबॉल है, तो आंसर होगा हॉकी। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट साथियों, वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए 15वें वित्त आयोग के द्वारा नगर निकायों को कुल कितनी राशि केंद्र सरकार की दी गई है? चलिए फैक्ट है साथियों, जल्द से जल्द आंसर करिए कि नगर निकायों को कितनी राशि दी गई है 15वें वित्त आयोग की ओर से। आंसर करिए साथियों, आंसर करिए साथियों, जल्द से जल्द आंसर करें। बी। <clears throat> चलिए साथियों, एक और बहुत ही बहुत ही दिमाग में आ रहा होगा सभी साथियों का कि ऐसा क्यों हो रहा है कि 2020-21, जबकि 21-22 क्यों नहीं हो रहा है, 21-22 के प्रश्न क्यों नहीं आएंगे। साथियों सबसे पहले तो आप आकलन कीजिए कि झारखंड में जो आप जो जो भी बच्चे यहाँ पे जुड़े हुए हैं, जो झारखंड की बात करते हैं, उनसे मैं पूछ रहा हूँ कि झारखंड के फॉर्म कब निकले हैं। झारखंड के फॉर्म तो 20 में ही निकले हैं, 20 में निकले हुए हैं, या अगर 21 में निकले होंगे तो साथियों अगर 21 में निकल रहे तो वो पीछे पूछेंगे, 20 के पूछेंगे। अगर वो 20 में लिखे हैं तो 19 के पूछेंगे। तो झारखंड सरकार के द्वारा जो फॉर्म निकाले गए हैं वो कब निकाले गए हैं, 21 में निकाले गए हैं। तो वो पूछेंगे तो किससे पूछेंगे, पीछे की ओर पूछेंगे। यही समस्या उत्पन्न हुआ था साथियों, याद रखिएगा 7 से लेकर 10 जेपीएससी में, ठीक है, अर्थात इस बार जो जेपीएससी हुआ था इसमें सेम समस्या उभर के आया था, है ना। क्या उभर करके आया था? सारे एग्जाम हुआ था दो ढाई साल के बाद, अर्थात दो साल के बाद एग्जाम हुआ था। सभी को लगा कि हाँ पिछले छः महीने का जो है पूछा जाएगा, और जब प्रश्न जो है पहले से बन के रेडी था, पूछा गया एक साल पीछे का, और सब के सब सारे स्टूडेंट गिर गए। तो साथियों याद रखिएगा, फॉर्म जिस दिन से भर रहे हैं उसको जरूर ध्यान रखिएगा कि मैं जब फॉर्म भर रहा हूं उससे दो तीन महीना पहले और पीछे के छः महीने, है ना, छः से सात महीने या एक साल भी आपको कवर करना है। अब आप कैसे कवर कीजिएगा ये आपकी मर्जी, ठीक है। हालांकि ये चल रहा है, फिर बंद हो जाएगा और फिर नया हम लोग लेकर के आएंगे, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर क्या होगा? दो सौ बिरासी करोड़, बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न, जनजातीय लोगों में सेंद्रा शिकार, ठीक है साथियों, ये सेंद्रा होगा, सेंद्रा शिकार। सेंद्रा शिकार कब खेलते हैं? आपको बताना है कि सेंद्रा शिकार खेलना जनजातीय लोगों में एक महत्वपूर्ण घटना होती है। साथियों जनजातीय कला में, जनजातीय लोक संस्कृति और कला में जो बहुत सारी चीजें होती है, बहुत सारे पर्व ऐसे होते हैं जो बारह वर्षों में एक बार आता है। कुछ पर्व महिलाओं के द्वारा किए जाते हैं। इन सब बातों की चर्चा हम लोग धीरे धीरे करेंगे, है ना। क्योंकि झारखंड बहुत अस्थिर है, तो अब जैसे जैसे समय बीतते जाएगा, जब ठीक होने लगेगा, तो इन सभी चीज़ें धीरे धीरे यहाँ पर भी आएगी, सभी चीज़ों की चर्चा हम करेंगे। देसावली जैसे पर्व बारह वर्षों में एक बार संपन्न होते हैं। कुछ ऐसे भी पर्व हैं जो महिलाओं के द्वारा सिर्फ शिकार खेला जाता है जंगलों में। तो आप समझ पा रहे हैं कि जनजातीय समाज में पुरुषों के साथ साथ महिलाओं का भी उतना ही अहम रोल है, है ना। और आपने देखा होगा कि आज झारखंड में जितने भी कवि हैं, लेखक हैं, उनमें सबसे ज़्यादा महिलाओं का स्थान ज़्यादा हो चुका है। पुरुषों का तो नाम ही नहीं आता है, बहुत कम पुरुषों का नाम आता है। उनमें से महुआ माझी है, जसीता करकेटा है, एक उभर करके आए हैं, अनुज लुगुन उभर करके आ रहे हैं। तो ऐसे महिलाएं जो है ज़्यादा से ज़्यादा बाहर की ओर काम कर रहे हैं। तो साथियों आपको बताना कि सेंद्रा शिकार क्या होता है, अर्थात किस महीने में इसे खेला जाता है। तो चलिए साथियों मैं बताता हूं आपको सेंद्रा शिकार क्या होता है। आंसर करिए साथियों। चलिए B B B B B है ना, बी सभी का कहना है कि चैत्र महीने में होता है। तो चलिए साथियों <clears throat> कौन से महीने में सेंद्रा शिकार होता है? तो साथियों याद रखिएगा सेंद्रा शिकार होता है फाल्गुन महीने के पूर्णिमा के दिन जो है सेंद्रा शिकार होता है। सेंद्रा शिकार में क्या होता है साथियों, याद रखिएगा, जैसे हमारे अर्थात अनारक्षित वर्ग में क्या होती है, मंदिरों में पूजा अर्चना करने के लिए क्या होती है साथियों, ब्राह्मण होते हैं। ब्राह्मणों का कार्य क्या होता है, पूजा अर्चना करना। तो साथियों याद रखिएगा उसी प्रकार जनजातीय समाज में अगर कोई पूजा होती है अलग अलग वर्गों में अलग अलग नाम भी है, तो कहीं पर साथियों पाहन कहा जाता है, कहीं पर महतो, कहीं पर माझी। तो इस तरह पाहन के द्वारा पूजा संपन्न की जाती है और पूजा संपन्न करने के बाद लोग जो है शिकार करने के लिए पूरे दिन भर बाहर जाते हैं और शिकार करने के बाद जब वो वापस आते हैं उसी शिकार से जो है प्रसाद बनता है और सभी के बीच में वितरण होता है। तो इस घटना को कहा जाता है सेंद्रा शिकार। तो चलिए ये कब संपन्न होता है? ये फाल्गुन महीने में संपन्न होता है। झारखंड की कला संस्कृति जो है साथियों अनोखी है। आपको मैं बता दूं, झारखंड में आपको दो तरह की घटना जरूर दिखेगी। अगर आप झारखंड के कुछ न्यूज़ को पढ़ेंगे, जब भी किसी मंदिर में पूजा अर्चना शुरू होगी तो आपको दिखेगा जनजातियों के जो पुजारी होते हैं, जिन्हें पाहन कहा जा रहा है, है ना, अलग अलग वर्गों में अलग अलग नाम है साथियों, ठीक है, याद रखिएगा। तो एक जैसे कहा मैंने पाहन कहा जा रहा है, वो पाहन उस चीज़ की शुरुआत करेंगे, फिर जो है ब्राह्मण जाकर के पूजा करेंगे। तो ऐसे दो दो तरीके के पूजा एक साथ संपन्न होते हैं और उसके बाद उसका पूजा होता है। ऐसे कई मंदिरों में, हर एक मंदिर में, लगभग हर एक मंदिर में इसी प्रकार के पूजा संपन्न होते हैं। पहले जनजातीय समाज के जो पुरोहित पूजा करते हैं, उसके बाद फिर ब्राह्मण जो वहां पर अलग से पूजा करते हैं। तो ये चीजें झारखंड में आप देख पाएंगे कि एक संयुक्त जो संस्कृति है वो आपको देखने में मिलेगी। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट साथियों, इनमें से किसका चयन बिजनेस लीगल वर्ल्ड अंडर 40 में हुआ है? आपको बताना है कि इनमें से किसका चयन जो है बिजनेस लीगल वर्ल्ड अंडर 40 में किया गया है। तो चलिए साथियों आंसर करिए, किसका चयन जो है बी बिजनेस लीगल वर्ल्ड में हुआ है। चलिए साथियों, बिजनेस लीगल वर्ल्ड अंडर 40 हर वर्ष इनके द्वारा 40 युवाओं को, है ना, युवाओं का चयन किया जाता है, युवक और युवती दोनों, है ना, तो अर्थात मेल फीमेल दोनों, जो कि अपने अपने क्षेत्रों में जो है एडवोकेट का कार्य करते हैं, अच्छे एडवोकेट हैं, किसी कंपनी को चलाते हैं, अर्थात वहाँ जो है जो लीगल डिपार्टमेंट है उस लीगल डिपार्टमेंट को संभालते हैं। तो आपको बताना है कि झारखंड से लीगल वर्ल्ड अंडर 40 में किसका चयन हुआ है। आप सभी को याद होगा अनुपम आलोक पुरुष में भी चयन हुआ था, अनुपम आलोक जी का चयन हुआ था झारखंड से। और अब यहां से आपको बताना है कि एक और चयन हुआ है लीगल अंडर वर्ल्ड 40 में किसका चयन हुआ है। तो चलिए साथियों आंसर करिए। राजेश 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 राजेश, अनामिका सिंह, चलिए अनामिका सिंह भी है और राजेश कश्यप भी है। चलिए तो चलिए साथियों देखते हैं कि किसका चयन बिजनेस लीगल वर्ल्ड अंडर 40 में हुआ है। तो साथियों जैसे मैंने कहा कि एक नाम और याद रखिएगा, अगर पुरुषों की श्रेणी में पूछा जाए तो अनुपम आलोक, ठीक है, इस चीज को भी आपको याद रखना है कि अनुपम आलोक का चयन हुआ है, है ना। तो अगर आपको कहीं पर वो ऑप्शन दिखे तो ध्यान में रखिएगा। और इसके अलावा अगर किसी आ, महिला का नाम आती है तो साथियों याद रखिएगा बिजनेस लीगल वर्ल्ड अंडर 40 में शिवाली कात्यायन का चयन हुआ, ठीक है साथियों, याद रखिएगा शिवाली कात्यायन जो है पैसा बाजार डॉट कॉम से जुड़ी हुई है और वहां पे ये लीगल जो आ, लीगल की जो सारी सम, आ, काम होते हैं वो देखती हैं। तो शिवाली कात्यायन जो है, शिवाली कात्यायन का चयन कहां पर हुआ है? बिजनेस लीगल वर्ल्ड अंडर 40 में हुआ है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न साथियों, आपको बताना है साथियों, Indian innovation challenge design contest में फाइनल में जगह बनाई। अच्छा, आपको बताना है साथियों इनमें से कौन है जिन्होंने इंडियन इंडियन इनोवेशन चैलेंज के डिजाइन कंटेस्ट में फाइनल में स्थान बनाया था। हालांकि वो जीत नहीं पाए, लेकिन आपको बताना है कि इनमें से किसके द्वारा इंडियन इनोवेशन डिजाइन चैलेंज में या कंपटीशन में फाइनल में स्थान बनाया गया था, जो कि झारखंड से जुड़े हुए हैं। तो चलिए साथियों, चार ऑप्शंस आपके सामने है, आंसर करिए। रोहित कुमार, एनी जी का कहना है कि रोहित कुमार होगा। तो चलिए साथियों, इनमें से किसने इंडियन इनोवेशन चैलेंज अर्थात डिजाइन कंटेस्ट में फाइनल में स्थान बनाया था? सभी का कहना है कि रोहित कुमार होगा, रोहित कुमार होगा, रोहित कुमार होगा। सभी का कहना है कि रोहित कुमार ही होगा और कोई नहीं हो सकते हैं। तो चलिए चलिए, हमारे देश में जनता बिल्कुल सही है। हमारे देश की जनता दूसरे देशों की जनता से, एशिया से तो काफ़ी अच्छे हैं। एशिया के बाकी जितने भी कंट्री हैं उन कंट्री और हमारे देश में जो भी जनता है उनकी सूझबूझ की जो शक्ति है वो काफ़ी अलग है, है ना। और आप देख ही पा रहे हैं कि आज जो है आ, आ, मोदी जी के द्वारा पूरे देश का नेतृत्व किया जा रहा है और जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भी हमें अब प्राप्त हो गई है। तो साथियों, नए नए हमारे यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी हो रहे हैं और बड़े से बड़े संस्था अब हमें अध्यक्षता भी दी जा रही है। लोगों की निगाहें हमारे ऊपर है। एक पूरा इंडिया जो है बहुत बड़ा बाजार भी है साथियों। तो चलिए देखना है क्या होगा इसका आंसर। रोहित यादव साथियों, ठीक है, बिल्कुल सही उत्तर साथियों। रोहित कुमार और रोहित यादव में कंफ्यूजन हो सकता है, ध्यान रखेंगे रोहित यादव, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा साथियों? इसका आंसर होगा रोहित यादव। चलिए एक और प्रश्न, एक और प्रश्न, ग्रैपलिंग कमेटी ऑफ इंडिया की तरफ से किसे डेवलपमेंट कमेटी ऑफ इंडिया के निदेशक पद पर मनोनीत किया गया है? आपको बताना है इनमें से झारखंड के किस व्यक्ति को ग्रैपलिंग इंडिया कमेटी की ओर से डेवलपमेंट कमेटी में निदेशक पद पर जो है मनोनीत किया गया है। तो चलिए साथियों आंसर करिए, किसे मनोनीत किया है? प्रवीण कुमार सिंह, आशीष तिर्की, रमेश मुंडा या इनमें से कोई नहीं? तो चलिए साथियों आंसर करिए।
तो चलिए साथियों आंसर करें कि इससे जो है डेवलपमेंट कमेटी ऑफ इंडिया के निदेशक पद पर है ना मनोनीत किया गया है। किसके द्वारा? ग्रैपलिंग कमेटी ऑफ इंडिया के द्वारा मनोनीत किया गया। तो चलिए साथियों आंसर करें जल्द से जल्द। चलिए साथियों आंसर करें ए। चलिए एक आंसर हमें मिला प्रवीण कुमार, दूसरा आंसर भी हमें मिल गया है ए ए ए ए, सभी का कहना है। चलिए बिल्कुल सही उत्तर साथियों, बिल्कुल सही उत्तर प्रवीण कुमार सिंह, बिल्कुल सही उत्तर प्रवीण कुमार सिंह। तो चलिए सही उत्तर साथियों, बिल्कुल सही उत्तर आप सकते। तो चलिए साथियों ऐसे ही सारे साथी हमारे साथ जुड़े रहे और तीनों क्लास में आने की कोशिश करें साथियों। जैसे जैसे आप सब हमारे साथ जुड़ेंगे उसी हिसाब से सारे साथियों सारी चीज़ें धीरे धीरे मेंटेन भी हो जाएगी और आप सभी को भी पूरा का पूरा झारखंड जो है धीरे धीरे मैं याद करवा दूंगा, है ना। तो चलिए साथियों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। आने वाली क्लास अर्थात तीन बजे एक और महत्वपूर्ण क्लास है, जुड़ना ना भूले साथियों, ठीक है। तो चलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।